और अब बात सामुद्रिक शास्त्र की। सामुद्रिक शास्त्र में आज हम बात करेंगे मस्तिष्क रेखा के बारे में। जीवन रेखा के पास से ही मस्तिष्क रेखा भी निकलती है। किसी के हाथ में से सीधी निकलती है तो किसी के हाथ में नीचे की तरफ बढ़ जाती है। कभी-कभी ये रेखा जीवन रेखा के बिल्कुल साथ न निकलकर कुछ ऊपर से भी निकलती है। मस्तिष्क रेखा के द्वारा जीवन की मानसिक क्षमता, बुद्धि योग्यता, बौद्धिक स्थिति, योग्यता, वैचारिक क्षमता आदि का आकलन किया जाता है। ये वाली लाइन, ये रेखा जितनी साफ सुथरी होती है, व्यक्ति की मानसिक प्रवृत्ति उतनी ही श्रेष्ठ मानी जाती है। आधी अधूरी मस्तिष्क रेखा बौद्धिक क्षमता में कमी की ओर इशारा करती है। ये रेखा अगर थोड़ी नीचे की ओर झुकी हुई हो तो भावुकता प्रदान करने वाली तथा व्यक्ति की कला, संगीत व साहित्य में रुचि को प्रकट करती है। सामुद्रिक शास्त्र में ये थी चर्चा मस्तिष्क रेखा के बारे में।